मधू मख्यां तो आप सब ने देखी होंगी ये मधू मख्यां फसलों की पैदावार में कितना बड़ा काम करती है शायद सब नहीं जानते मधू पालक इन मधू मख्यों के बक्सों को वहां रखते हैं जहां फसले लगी हो या फूल हो लेकिन कुछ किसान ना समझी के कारण मधू मख्यों के बक्से अपने खेतों के पास नहीं रखने देते उनका कहना है कि मधू मख्यां उनकी फसलों का रस चूस जाएंगी और उन्हें नुकसान होगा लेकिन मदुमक्खियां किसानों को नुकसान नहीं बलकि फायदा पहुंचाती हैं ये फायदा कैसे पहुंचाती हैं सुनिए I.A.R.I. पूसा के वैग्यानिक डॉक्टर बलराज से टेक्निकल फार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकन भी दबाएं ताकि आगयाने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे मदुमक्खी पालक अगर कहीं पर अपने जो मदुमक्ख्यों के जो बकसे हैं या डिब्बे हैं उनको लेकर अगर जाते हैं और वो फसलों के आसपास खेतों में उनको रखते हैं तो निश्चित रूप से उन मदुमक्ख्यों के वहाँ उपस्तिती होने की वज़े से फसलों को कोई नुक्षान नहीं होता है, बलकि उन फसलों को फाइदा ही होता है, मैं यहां पर यह बताना चाहूंगा, कि अक्सर फसले दो परकार्की होती है, कोई भी फसलों, कोई भी पेड़ हो, चै फलका पेड़ हो, चै वो सबजियां हो, चै वो धन्य फसले हो, चै तिल क्रॉप्स हैं वहां बगर प्रागन करता कि मथुमक्या शामर्ण है जिसमें कि भोल यह सब शामर्ण है लेकिन ज्यादा रॉल ज्यादा योगदान 70 से 75 पर्तिशत योगदान मभीमक्यों का उता है अंदर वो सक्षम प्रागन करता है जैसे मैं अगर दूं आपको बाजरा है क्रोस पॉल्येटेट है मक्का है क्रोस पॉलेटेट है आपकी बेल वाली सब्जियां लॉकी तुरही करेला खर्बुजा कटी खीरा यह जितनी भी खेतों में और सब जो है ना पॉलनेटेड फल यह पॉधे या फसले हैं इन में अगर यह इस प्रकार से प्रागन करने में साहे कीट चै मदुमक्खी या दूसरे कीट ना हो तो उन में उपज में भारी गिरावट और गुणवत्ता में हास होगा यहां तक की जो दूसरा वर्ग में आपको बता रहा हूँ जो सव प्रागित फसले सेल पॉलनेटेड ग्रॉप्स हैं जिसमें मैं बताना चाहूँगा आपको की टमाटर है सव प्रागित है लेकिन खुले खेत में उसमें हवा जो है वो उसके फूलों को हिलाने में काम करती है तो एयर असिस्टेड पॉलनेशन वहां पर होता है लेकिन अगर उसको ग्रीन हाउस में लगा दें उस टमाटर को तो वहां पर एयर मुमेंट नहीं होगा हवा का आदान परदान नहीं होगा तैसी स्थिति में उसको आवसक रूप से प्रागंड में सायता की जरूरत हैं और जब जाके फ्रूट सेट होता है टमाटर के अंदर दूसरा उधान मैं बता रहा था आपको सेल पॉलनेटिड का अक्सर हम सोचते हैं सर्सों क्रॉस पॉलनेटिड क्रॉप है लेकिन सर्सों पर बड़े भारी पैमाने पर हमारे देश में खेती होती है और ऐसे में सर उसमें पॉलनेशन का कार्य संपन नहीं होगा और सेल पॉलनेटिड होते बें सर्सों के अंदर अगर हमने मदुमक्यों की कमी है वहाँ पर तो उपज में हास होता है गरावट आती है गुणवत्ता भी गटती है और अगर कहीं हमने परती एकड या परती हैक्टेर के स्टेज पर ठीक ठाक फूल आ जाएं तो उस स्टेज पर हम रखते हैं और ऐसे रखने से 25 से 30% उपज के अंदर इजाफा होता है बढ़ोत्री होती है और गुनवत्ता गुनवत्ता का मलब है तेल की मात्रा का बढ़ना वो भी उसमें अक्सर देखा गया है तो इस परकार स से जब ऐसा भ्रम कई किसानों के मन में अगर आता है कि मदुमख्य पालक क्योंकि इसको हम माईग्रेटरी मोड बोलते हैं कि साल बर तो फसले नहीं हो सकती सर्दी में ज्यादा फसलें सर्सों या दूसरी फसलें सर्दी के मौसम होती है तो ऐसी स्थिति में ज्यादा मदु को अकसर दूसरी जगह ले जाना पड़ता है इसको बोलते माइग्रेशन माइग्रेटरी मोड मदुमखी पालन का ऐसी स्थिति में इन से मैं यह बताना चाहता हूं हमारे किसानों की जानकारी के लिए कि मदुमख्यों के अगर बक्से कहीं रखे हैं उससे किसी फसल को कोई न नेक्टर और पोलन को इकठा करती हैं और यह बता दूम आपको जैसे एपिस मैली फेरा है पालतू पर जाती है एपिस सिराना इंडिका पालतू पर जाती है चुलो इनके तो आपने बक्से रख दिया आपने देख लिए लेकिन प्रकरती के अंदर दो परजातियां एपिस बर्मन करती है वो भी तो अपना खाना इकठा करती है उसी दोरान जो सुस्क और अर्ध सुस्क जलबाई वाले अक्षेत्र है राजिस्थान है गुजरात है मद्वर परदेश के बहुत सारे बाग है महरास्त्र के बहुत सारे ऐसी स्तिती में जहां हम एपिस मैली फेरा को नहीं रख सकते जहांपे उनके डिबे तापपान की वज़े से हुमिलिटी की वज़े से तो ऐसी स्थिती में वो जो जंगली पर जातिया हैं वो इस परकार का कारिय संपन करती हैं जिनको आप देख भी नहीं पाते तो इसलिए ये भरम हमारे किसानों के मनमनी होना चाहिए बिलकुल भी कि मदुमक्यों की वज़े से उनकी फसलों को नुक्षान होता है निस्चित रूप से अगर चे वो पालतु पर जाती है चे जंगली पर जाती है अगर वो वहाँ पर मौजूद नहीं हो किसी भी रूप में तो निस्चित रूप से फसलों को नुक्षान होगा उनकी उपज घटेगी, और उनकी गुणवत्ता में गरावट आएगी, और मदुमक्खी पालन जब से मुआ है, हमारी फसलों की उपज में इजाफा हुआ है, और उसकी गुणवत्ता में इजाफा है है। पाल्तु का तो जनसंख्या बढ़ रही है, काफी अद तक, दौनों में, एपिस मैलिफेरा की भी और सिराना इंडिका की भी, लेकिन जो जंगली पर जातिया हैं, डौर्साटा और फ्लोरिया, उनकी जनसंख्या लगातार गिर रही है, जो एक चिंता का विशह है, किस के लिए और हमारे पेड़ पौदों के लिए, तो इसलिए हमारा निरंतर प्रियास है, कि दोनों परकार की पाल्तु और जो जंगली पर जातिया है, उनकी जनसंख्या निरंतर बरकरार रहे, अगर पाल्तु की जनसंख्या बढ़ती है, तो उसको भी हमें बचा के रखना है, इस पृत्वी के उपर खेती का पेड़ पौधों का और मदुमक्यों का परस्पर जो है जीवन यापन एक दूसरे के उपर निर्बर है अगर एक नहीं हो तो दूसरे का जीवन समापत हो जाएगा अगर मदुमक्या नहीं हो तो फसलों में उपज नहीं आएगी खास करके पर तो जैसा डॉक्टर बलराज ने बताया कि मधू मख्यां बड़े काम की हैं इसलिए अगली बार जब भी कोई मधू पालक आपके खेट के पास मधू मख्यों के बक्से रखे तो उसे भगाईये मत बल्कि उसका स्वागत कीजिए क्योंकि वो फ्री में आपकी फसलों की पैद साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले